इस video को शायद आपने पहले भी देखा होगा। ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से भी कम सेकंड में बिजली के बस एक झटके से नन्ही सी चिड़िया की जान जहान छोड़ देती है। इलेक्ट्रिक खंभों की वजह से सैकड़ों उड़ते पंछियों की जिंदगी छिन चुकी है। नब्बे के दशक में आकाश में चिड़िया चहकती नजर आती थी। छत पर लेट जाते तो उन्हें उड़ता देख पाते थे हम, लेकिन अब खुले आसमान में भी फटा करते हैं बम, जिससे ये उड़ते उड़ते गिर पड़ते हैं, जमीन पर जिंदगी से लड़ते हैं। करीब एक दशक पूर्व तक पेड़ पौधों व घर आंगन में तरह तरह के पक्षियों को चहकते आसानी से देखा जा सकता था, लेकिन अब ये मात्र किताबों के पन्नों की तरह सिमट कर रह गए हैं। पक्षियों की आबादी घटने का एक प्रमुख कारण मोबाइल टावरों का जाल बिछना भी है। इनसे निकलने वाले रेडिएशन पक्षियों के लिए बहुत घातक है। इस भीषण गर्मी की मार से पशु पक्षी भी बच नहीं पा रहे हैं। आसमान में उड़कर अटखेलियां करने वाले पंछी गर्मी के चलते आसमान में कम ही दिखाई देते हैं। विज्ञान के आधुनिक दौर में मोबाइल और इंटरनेट का प्रचलन काफी बढ़ चुका है, जिसके चलते मोबाइल कंपनियों के टावर हर क्षेत्र में लगाए जा रहे हैं और यही वजह है कि जिस वजह से पक्षियों की इस तरह से जान जा रही है। सांप को देखते ही दुनिया दौड़ पड़ती है, लेकिन ये किस किस्म के लोग हैं जो इनके साथ सोते हैं सिर्फ एक video के लिए। अगर इस एनाकोंडा ने इस बच्चे को ही निगल लिया तो क्या ये लोग तब भी video ही बनाते रहेंगे? शायद आप नहीं जानते कि सांप ने अगर आपको लपेट लिया तो मिनटों में हड्डियों का सूरमा बना डालेगा। इस तरह से सांप जकड़ता है कि सारे पाप याद आ जाते हैं। जहरीले सांप के एक डंक से ज्यादा से ज्यादा सात से आठ मिनटों तक इंसान में जान रह सकती है। अगर इन सात मिनटों में दवाई नहीं ली गई तो समझो मौत पक्की। अगर सांप की उम्र कम है तो बचने के चांसेस हो सकते हैं, थोड़ा वक्त और मिल जाएगा, लेकिन अगर इलाज नहीं किया तो जिंदा लाश बन जाओगे। बिल्ली को पटरी पे लेटाने का मतलब खतरे की घंटी है, अपराध है। बिल्ली खुद से खुदकुशी कभी नहीं कर सकती। ये बिल्ली ना तो दौड़ के दूसरी तरफ गई, ना ही उठकर बैठ गई, क्योंकि ये बीमार सी हो चुकी थी, भूखे पेट बेजान सी पड़ी थी। इंसान को इस तरह की हरकतें करते देख इंसानियत शर्मसार हो चुकी है। बेजुबानों को बेरहमी से मरते देख मेरी जान खौल चुकी है। आवाज उठाए ऐसे दरिंदों को अंदर करवाने के लिए, आगे आए मदद बनके बेजुबानों की जान बचाने के लिए। कुत्तों को आपने गरमाते देखा होगा, इंसानों पे चीखते चिल्लाते देखा होगा, लेकिन गर्भवती माँ को घबराते नहीं देखा होगा। ये गर्भवती माँ रोड पर पड़ी थी क्योंकि इसका एक्सीडेंट हो गया था। ये ना चलने के काबिल थी, ना बच्चे पालने वाले माओं में शामिल थी। इसे सड़क से उठाकर सलामती से अस्पताल ले जाया गया। भला हो रेस्क्यू टीम वालों का, जो ऐसी स्थिति में भगवान बनकर बेजुबानों की आवाज बनते हैं। जय हिंद।